खबर उत्रप्रदेश से जहां पर एक मा ने एक ऐसा फासला लिया जिसके बुनियाद पर एक साथ पांच लोगों की जिन्दगियां खत्म हो गई उसने खुद जहर खाया अपने चार बेटियों को जहर दे दिया उत्रप्रदेश की पतेपुर्द जिले से दिल तहला देने वाली घटना सामने आई है जहां एक मा ने अपनी चार बेटियों के साथ जहर खा कर आत्म हत्या करी पिछले दो दिनों से घर का दरवाचा ना खुलने के बाद पडोसियों ने पुलिस को सूचना दी मौकी पर पहुची पुलिस ने दरवाचा तोड़ कर जब घर के अंदर गई तो एक ही परिवाल के पाचों के शक बरामत हुए कमरे की चानबीन में पुलिस को सलफास की गोलिया और कटोरी में घुला हुआ जहरीला पाउजर भी मिला माना जा रहा है कि माने अपनी चारों पीजियों के साथ सलफास की गोलिया और जहरीला पाउजर पी कर आत्म हट्या कर ली वारदा 24 गंटे पहले की इस वक्त मैं उसी घर के सामने खड़ा हूँ आप देख सकते हैं यहाँ पे एक मा समेथ चार बच्चियों ने सुसाइट किया है जैसा कि बताया जा रहा है कि जो वजय है वो पारिवारी कले है पिता जो है वो इनके नशे के आदी थे और कहीं न कहीं रोजी रोटी का संकट बताया जा रहा है बच्चीयां जो थी वो सभी पूरा परिवार देख सकते हैं आप इसी एक छोटी सी कोठरी में रहते थे और गरीबी का आलम आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं किस तरीके से छोटी सी कोठरी है और ये एक दस बाई दस का कमरा अगर गहें तो शिर्फ इतना है इसमें और यहां कि आप्ने कori हे और पाल गीं भी क्रिये और का सब्सक्राइब कि नहीं करूं कि युद्वी करतेनों कर दो हिए उन्हों परेद इन सानों कि में इसो और थे में रहा है मोचर गैराज में काम करने वाला रामभरोसे को नश्रे की बूरी लत थी पती के नश्रे की आदत से उसकी पत्नी काफी परिशान रहती थी रामभरोसे नश्रे की लत में पत्नी और बच्चों से लड़ाई जगणा किया करता था हाली में रामभरोशे का पत्नी और लड़कियों से जब कर जगड़ा भी हुआ और पूरे परिवार से जगड़ने के बाद रामभरोशे घर से चला गया था तब से वो घर वापस नहीं आया यह लोग एक रुट जगड़ा के ने अपन गाली के जो होता था मामले में पुलिस ने रामभरोशे के खिलाफ आत्महत्या के लिए प्रेवित करने का मामला दर्श कर उसे गिरफतार गड़िया है पुलिस ने रामभरोशे नाम की बेखती है यह अपने परिवार से तरह थे थे इतके परिवार में उसकी पत्नी और चार बच्चिया है रामभरोशे की गिरफतारी तो हो गई? पर इस दर्दनाख हादसे से पुरे पतेहपुर में मातम का बहुल है आर नाइन टीवी के लिए पतेहपुर से अब नीर श्रिंक चोहान की रिपोर्ट